हेलो फ्रेंड, कैसे हो आप लोग? तो फ्रेंड यार, बहुत दिनों के बाद जो कि मैं वीडियो बना रहा हूँ। तो फ्रेंड यार, ऐसा कुछ नहीं है कि मैं वीडियो नहीं बना रहा हूँ, लेकिन मैं बना रहा हूँ, लेकिन मुझे थोड़ा बहुत काम था, इसलिए मैं वीडियो नहीं बना पाया। तो फ्रेंड यार, अभी है शाम का टाइम और ऊपर है मौसम बहुत ज़ोर से ख़राब, यहाँ पर देख सकते हैं, और बहुत ज़्यादा जो कि ठंड भी है। और इस ठंड में जो कि मैं आपके लिए वीडियो बना रहा हूँ यहाँ पे। तो फ्रेंड मैं आया हूँ यहाँ पर गुम्मा गाँव में और यहाँ पर दिखाएँगे आपको गुम्मा गाँव। तो पीछे देख सकते हैं आप लोग जो कि गुम्मा गाँव है और चारों तरफ़ भी देख सकते हैं आप लोग। और मेरे पीछे यहाँ पर एक मंदिर है और ऊपर मौसम बिल्कुल ख़राब है और आसपास में भी देख सकते हैं आप लोग। और शाम का टाइम है, ऊपर देख सकते हैं आप लोग बादल और यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग आगे जो कि यहाँ पे बारिश हो रही है। और नीचे देख सकते हैं आप लोग जंगल और लोगों के खेत हैं। बहुत ही मस्त व्यू। तो तो फ्रेंड मैं इस साइड भी दिखाऊँगा आपको। तो फ्रेंड यहाँ पर है मेन गुमा, यहाँ पर जो कि नमक की खान भी है। और इसके आगे यहाँ पर जोगिंद्रनगर शहर पड़ गया और इसके आगे पठानकोट, दिल्ली। तो फ्रेंड आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं जो कि यहाँ पर पत्थर है, छोटे छोटे पत्थर हैं यहाँ पे, इतने छोटे भी है बड़े भी है। तो फ्रेंड ये पूरे चिपके हुए हैं यहाँ पे। तो फ्रेंड इनको निकालना बहुत ही मुश्किल है क्योंकि ये बहुत ही ज़ोरदार जो कि चिपके हुए हैं। तो फ्रेंड ऐसा लगता है कि इनको किसी केमिकल के साथ जो कि चिपकाया गया है। तो फ्रेंड पूरे में देख सकते हैं आप लोग जो कि यहाँ पर कटिंग की है लोगों ने। तो यहाँ पर भी लोगों को बहुत ज़्यादा जो कि टाइम लगा होगा इसको निकालने के लिए। तो फ्रेंड आपको यहाँ पर चारों तरफ जो कि इस तरह के पत्थर नज़र आएंगे यहाँ पे। तो यहाँ पे भी देख सकते हैं आप लोग। तो फ्रेंड ये है पूरा चील का जंगल, इसमें निकलता बरोजा, जो कि बरोजा बहुत ही चीज़ों के लिए काम आता है।
तो फ्रेंड यार अभी तो मुझे बहुत ज़्यादा जो कि ठंड लग रही है और यहाँ पर जैकेट भी डाली हुई है, स्वेटर, तो इसको लगा देते हैं अभी टोपा ऊपर से फिर रख देते हैं। तो फ्रेंड यार बहुत ज़्यादा ठंड है आजकल, तो मौसम ख़राब है, ऊपर ऊपर लगता है कि बर्फ़ बहुत ज़्यादा लग रहा है। तो फ्रेंड यहाँ तो मौसम बिल्कुल ठीक ही है, लेकिन ऊपर बादल ज़रूर छाए हुए हैं, लेकिन यहाँ पर बारिश नहीं लगी है। और ऊपर लगता है कि बहुत ज़्यादा जो कि बर्फ़बारी हो रही है। आप लोग को जो कि यहाँ पर धुंध दिखाई दे रही है पीछे, तो यहाँ पर जो कि बहुत ज़्यादा ज़ोर शोरों से जो कि बारिश हो रही है। तो फ्रेंड यहाँ तो अभी तक कोई बारिश नहीं है, तो लगता है कि थोड़ी देर के बाद यहाँ पर भी बारिश होने वाली है।